जय श्री राम। आप सभी का स्वागत है हमारे भक्ति चैनल Vinodini Radhey Sargam में। आप सभी को श्री हनुमान जी जन्मोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे श्री हनुमान जी का जन्म कैसे हुआ। हनुमान जी को केसरी नंदन और आंजनाय पुत्र कहा जाता है। वहीं दूसरी मान्यता के अनुसार इन्हें हनुमान जी के जन्म के पीछे पवनदेव का भी योगदान था, इसलिए यह पवन पुत्र भी कहलाए गए। पौराणिक कथा के अनुसार त्रेतायुग में राजा दशरथ जी के यहाँ पुत्र प्राप्ति के लिए एक हवन का आयोजन हुआ। हवन समाप्ति के बाद गुरुदेव ने प्रसाद की खीर राजा दशरथ की तीनों रानियों कौशल्या, सुभद्रा और कैकेयी को बांटी। उस समय खीर का थोड़ा सा हिस्सा एक पक्षी ले गया। उड़ते उड़ते वह पक्षी देवी अंजनी के आश्रम चला गया। यहाँ माता अंजनी तपस्या कर रही थी। उस दौरान पक्षी के मुंह से खीर माता अंजनी के हाथ में गिर गई। देवी ने इसे भोलेनाथ का प्रसाद मानकर ग्रहण कर लिया। इस प्रसाद के प्रभाव और ईश्वर की कृपा से माता अंजनी ने शिव के अवतार बाल हनुमान को जन्म दिया। उस दिन चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि थी। कलयुग में भगवान हनुमान एकमात्र ऐसे ईश्वर अवतार हैं जो धरती पर मौजूद हैं। हनुमान जी को भोलेनाथ का अंशावतार और श्रीराम भक्त कहा जाता है। हनुमान जी से हमें चतुर होने की भी सीख मिलती है। समुद्र पार करते समय जब सुरसा राक्षसी उन्हें खाना चाहती थी, तब हनुमान जी ने बड़ी चतुराई से अपने शरीर का आकार बढ़ाया और एकाएक उसे छोटा कर दिया। इस तरह से वे सुरसा के मुख में प्रवेश करने के बाद चकमा देकर बाहर निकल गए। हर व्यक्ति के विनम्र स्वभाव जरूर होनी चाहिए। डॉट हनुमान जी का रूप यही सीख देता है कि बलवान या बड़ा होना सब कुछ नहीं होता, बल्कि विनम्र बनकर ही हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएंगे। असंख्य खूबियों में भक्ति भाव होना ही हनुमान जी के सर्वोत्तम गुण है। अपनी भक्ति के गुण से ही हनुमान जी श्रीराम के प्रिय भक्त बने। हर व्यक्ति में भक्ति भाव का गुण जरूर होना चाहिए। भक्ति से मन बलवान होता है। हनुमान जी कलयुग में सबसे जल्दी प्रसन्न होने वाले देवता है। उनका मात्र स्मरण करने से ही व्यक्ति के सारे पाप धुल जाते हैं। हनुमान जी को अमरत्व का वरदान प्राप्त है। वे बलवान और बुद्धिमान हैं, इसलिए उनके समक्ष कोई मायावी शक्ति नहीं टिक पाती। आशा करता हूं आप सभी को जानकारी पसंद आई होगी। बने रहे हमारे चैनल के साथ। जय श्री राम।